भारतीय एग्रीटेक प्लेटफॉर्म SkillGati द्वारा प्रस्तुत भारतीय दर्शकों के लिए पाँच कृषि व्यवसाय विषयों पर हमारे वीडियो में आपका स्वागत है। ये कृषि व्यवसाय किसानों, कृषि पेशेवरों, छात्रों, साथ ही ग्रामीण महिलाओं और युवाओं के लिए एक व्यावहारिक आमदनी प्राप्त करने की संभावनाएँ प्रदान करते हैं। आइए इन पाँच कृषि व्यवसाय विषयों के बारे में गहराई से जानते हैं। सबसे पहले बकरी पालन। बकरी पालन, जिसे कैप्रिन फार्मिंग भी कहा जाता है, भारत में एक अत्यधिक लाभदायक और टिकाऊ कृषि व्यवसाय है। इसमें मांस, दूध और फाइबर उत्पादन के लिए बकरियाँ पालना शामिल है। बकरी एक मजबूत और सशक्त जानवर है जो विभिन्न मौसम या ऋतु के अनुकूल ढल सकती है और यही खूबियाँ उन्हें भारत के ग्रामीण वातावरण के लिए आदर्श बनाती हैं। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय को शुरू कैसे करें। अपने खेती के लक्ष्यों और स्थानीय बाजार की मांग के आधार पर उपयुक्त नस्ल चुनें। बकरियों के लिए एक हवादार और सुरक्षित आश्रय स्थल बनाएँ। चराई और पूरक आहार के माध्यम से संतुलित पोषण प्रदान करें। टीकाकरण और कृमि मुक्ति सहित उचित स्वास्थ्य प्रबंधन प्रथाओं को लागू करें। सफल बकरी पालन के लिए स्वच्छ परिस्थितियाँ सुनिश्चित करें। आइए जानते हैं इस व्यवसाय से होने वाले लाभों के बारे में। अनुकूलशीलता। बकरियाँ विभिन्न ऋतु या जलवायु परिस्थितियों में आसानी से रह सकती हैं। प्रजनन। बकरियों की गर्भधारणा अवधि कम होती है और प्रजनन दर अधिक होता है। विविध आय। बकरियाँ मांस, दूध और फाइबर से आय के कई स्रोत प्रदान करती हैं। कम निवेश माने कम इन्वेस्टमेंट। इस व्यवसाय में प्रारंभिक और रखरखाव लागत आमतौर पर कम है। आजीविका सृजन। बकरी पालन ग्रामीण आजीविका और आय में योगदान देता है। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय से जुड़े कुछ तथ्य या व्यवसाय विवरण। इस व्यवसाय में प्रारंभिक निवेश होगा तीन लाख से सात लाख। लाभ का मार्जिन है 25% से 60%। इसमें मुख्य उत्पाद है बकरी का मांस और दूध। और आई किसान रिपोर्ट के अनुसार बाजार की मांग के बारे में देखा जाए तो बकरी के मांस की मांग 2030 तक 6.8 मिलियन टन तक पहुँचने की उम्मीद है। इस व्यवसाय के लिए प्राप्त सरकारी सहायता राष्ट्रीय पशुधन मिशन, आरकेवीवाई रफ्तार और मुद्रा ऋण के तहत आश्रय निर्माण के लिए 50% तक की सब्सिडी। अगला कृषि व्यवसाय है मशरूम की खेती। परिचय। मशरूम की खेती एक बहुत लाभदायक व्यवसाय है और इसके पोषण और उसके खाने के बढ़ते महत्व के कारण इसकी मांग भी बढ़ रही है। इसमें उपभोग, औषधीय प्रयोजनों और वाणिज्यिक उत्पादों के लिए मशरूम की खेती शामिल है।
आइए जानते हैं ये मशरूम का व्यवसाय शुरू कैसे करें। सबसे पहले मशरूम की खेती के लिए उपयुक्त नियंत्रित वातावरण बनाएं। बाजार की मांग और खेती की आवश्यकताओं के आधार पर मशरूम की किस्मों का चयन करें। सबस्ट्रेट तैयार करें और विकास के लिए अनुकूलतम परिस्थितियां प्रदान करें। प्रभावी कीट और रोग प्रबंधन प्रथाओं को लागू करें और उसके बाद उगाए गए मशरूम की प्रभावी ढंग से कटाई और मार्केटिंग करें। आइए जानते हैं इससे होने वाले लाभों के बारे में। बाजार की मांग के बारे में देखा जाए तो रेस्टोरेंट और दवा उद्योगों में मशरूम की उच्च मांग है। त्वरित बदलाव, मशरूम की खेती में कम खेती की अवधि तेजी से मुनाफा कमाने की अनुमति देती है। स्थान दक्षता, न्यूनतम संसाधनों के साथ छोटे स्थानों में भी इसे किया जा सकता है। अपशिष्ट उपयोग, मशरूम को कृषि अपशिष्ट का उपयोग करके उगाया जा सकता है। और सबसे महत्वपूर्ण, सतत आय। ये व्यवसाय एक सुसंगत और स्थायी आय स्रोत प्रदान करता है। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय से जुड़े कुछ तथ्य या व्यवसाय विवरण। इस व्यवसाय में प्रारंभिक निवेश डेढ़ लाख से साढ़े तीन लाख तक किया जा सकता है। और बात अगर लाभों के मार्जिन की करें तो ये 200 से 500 प्रतिशत तक है, जिसमें विदेशी किस्मों के मशरूम शामिल है। इस व्यवसाय के मुख्य उत्पाद हैं ऑयस्टर, बटन और शिटाके मशरूम। और अगर बाजार की मांग के बारे में देखा जाए तो एपीडा के अनुसार भारत से मशरूम निर्यात 2020-2021 में 608 करोड़ को पार कर चुका है। इस व्यवसाय के लिए सरकारी सहायता भी उपलब्ध है, जैसे एमएसटी, एमकेएसपी और स्फूर्ति योजनाओं के तहत उपकरणों पर 35 प्रतिशत तक सब्सिडी मिलती है। आइए बढ़ते हैं अपने अगले व्यवसाय की ओर, और जो है मुर्गी पालन। परिचय। मुर्गी पालन में मांस और अंडे के लिए मुर्गियां पालना शामिल है। ये एक लाभदायक कृषि व्यवसाय है जो भारतीय आबादी को प्रोटीन का निरंतर स्रोत प्रदान करता है। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय को शुरू कैसे करें। मांस या अंडे के उत्पादन के आधार पर उपयुक्त पोल्ट्री नस्लों का चयन करें। उचित आवास, भोजन और प्रबंधन प्रथाएं प्रदान करें। बीमारियों को रोकने के लिए जैव सुरक्षा उपायों को लागू करें और स्वच्छता बनाए रखें। पोल्ट्री उत्पादों को स्थानीय बाजारों या घरों में प्रभावी ढंग से सेल करें। स्थिर अथवा लगातार मांग, मांस और अंडे जैसे पोल्ट्री उत्पाद लगातार मांग में हैं। तीव्र बदलाव, त्वरित विकास और लगातार प्रजनन चक्र। इस व्यवसाय के लिए कम जगह की आवश्यकता। इस व्यवसाय में अन्य पशुधन की तुलना में कम जगह और निवेश की आवश्यकता होती है।
रोजगार के अवसर। ये व्यवसाय ग्रामीण युवाओं और किसानों को रोजगार प्रदान करता है। सुलभता, सीमित संसाधनों वाले छोटे पैमाने के किसानों के लिए ये अधिक व्यवहार्य है। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय से जुड़ी कुछ अधिक जानकारियां या व्यवसाय विवरण। इस व्यवसाय में प्रारंभिक निवेश 500 पक्षियों के लिए 3 लाख रुपए से शुरू हो सकता है। इस व्यवसाय में लाभ का मार्जिन 20 से 30 प्रतिशत है। इस व्यवसाय का मुख्य उत्पाद है अंडे और ब्रॉयलर मांस। और बाजार की मांग के बारे में अगर देखा जाए तो एनसीसीई के रिपोर्ट के अनुसार 2023-2024 तक 138 बिलियन अंडे और 8.5 मिलियन टन ब्रॉयलर मांस तक पहुंचने की उम्मीद है। इस व्यवसाय को सरकारी सहायता भी प्राप्त है। राष्ट्रीय पशुधन मिशन एनएलएम योजना के तहत 50 प्रतिशत पूंजी सब्सिडी मिलती है। चलिए देखते हैं अगला कृषि व्यवसाय, पॉलीहाउस सीडलिंग्स नर्सरी खेती। पॉलीहाउस सीडलिंग्स नर्सरी खेती में बेहतर गुणवत्ता और उच्च उपज सुनिश्चित करने के लिए नियंत्रित वातावरण में उच्च मूल्य वाली फसलों के पौधों को उगाना शामिल है। ये एक प्रौद्योगिकी संचालित कृषि व्यवसाय है जो गुणवत्तापूर्ण उपज की मांग को पूरा करता है। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय को शुरू कैसे करें। पॉलीहाउस संरचना का उपयोग करके नियंत्रित वातावरण स्थापित करें। बाजार की मांग के आधार पर उच्च मूल्य वाली फसल की किस्में चुनें। सर्वोत्तम परिणामों के लिए सटीक कृषि तकनीकों को लागू करें। फसलों को उचित सिंचाई, पोषण और सुरक्षा प्रदान करें। उच्च गुणवत्ता वाले उत्पाद को स्थानीय बाजारों या खरीदारों के सामने प्रभावी ढंग से मार्केटिंग करें। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय से जुड़े लाभों के बारे में। गुणवत्तापूर्ण उत्पादन। ये व्यवसाय अधिक उपज और बेहतर गुणवत्ता वाली फसलें प्रदान करता है। मौसम से सुरक्षा। फसलों के सीडलिंग्स को प्रतिकूल मौसम की स्थिति से बचाएं। साल भर खेती मौसमी कारकों पर निर्भरता कम करता है। संसाधन दक्षता, कुशल संसाधन उपयोग और कीटकों से नुकसान में कमी होती है। प्रीमियम मूल्य निर्धारण, इसके गुणवत्ता के कारण उच्च मांग और प्रीमियम मूल्य निर्धारण की संभावना प्राप्त होती है। आइए अब जानते हैं व्यवसाय विवरण के बारे में। इस व्यवसाय में प्रारंभिक निवेश 500 वर्ग मीटर पॉलीहाउस के लिए 5 लाख से 10 लाख तक किया जा सकता है। इस व्यवसाय में लाभ मार्जिन 100 प्रतिशत से 200 प्रतिशत है। इसका मुख्य उत्पाद है सब्जी की फसलें और फूल। और अगर बाजार की मांग के बारे में देखें तो एनएचबी डेटा के अनुसार पॉलीहाउस खेती का क्षेत्र 2020-2021 में 35,000 हेक्टेयर्स को पार कर गया है। इस व्यवसाय के लिए सरकारी सहायता भी उपलब्ध है। एमआईडीएच के तहत पॉलीहाउस निर्माण पर 50% सब्सिडी उपलब्ध है। चलिए बढ़ते हैं अगले कृषि व्यवसाय की ओर।
डेयरी पालन परिचय। डेयरी पालन में दूध उत्पादन के लिए गाय और भैंस जैसे डेयरी जानवरों को पालना शामिल है। ये एक स्थायी कृषि व्यवसाय है जो पौष्टिक दूध का निरंतर स्रोत प्रदान करता है। आइए जानते हैं इस व्यवसाय को शुरू कैसे करें। सबसे पहले अधिक दूध उत्पादन के लिए जाने जाने वाली उपयुक्त डेयरी पशु नस्लों का चयन करें। पशुओं के लिए उचित आवास, भोजन और स्वास्थ्य देखभाल प्रदान करें। उचित दूध देने की तकनीक लागू करें और स्वच्छता को बनाए रखें। दूध और उसके सह उत्पादों का प्रसंस्करण और प्रभावी ढंग से मार्केटिंग करना सीखें। आइए इस व्यवसाय से होने वाले लाभों के बारे में जानते हैं। लगातार मांग। जैसे कि आपको पता ही है कि दूध और डेयरी उत्पादों की मांग लगातार बढ़ती जा रही है। नियमित आय। दूध की बिक्री से एक विश्वसनीय आय का स्रोत प्राप्त होता है। संसाधन उपयोग। पशु अपशिष्ट का उपयोग जैविक खाद के रूप में भी किया जा सकता है। रोजगार सृजन। ये व्यवसाय रोजगार और आय के बहुत सारे अवसर प्रदान करता है। इस व्यवसाय के लिए सरकारी सहायता भी उपलब्ध है। चलिए जानते हैं इस व्यवसाय से जुड़ी कुछ अधिक जानकारी या व्यवसाय विवरण। इस व्यवसाय में प्रारंभिक निवेश दो डेयरी पशुओं के लिए 5 लाख से 10 लाख तक किया जा सकता है। लाभ मार्जिन की बात करें तो इसमें 20 से 30 प्रतिशत तक का मार्जिन मिल सकता है। इस व्यवसाय से जुड़ा मुख्य उत्पाद है दूध, घी, दही, पनीर आदि। अगर बाजार की मांग को देखा जाए तो एनडीडीबी विजन 2050 के अनुसार 2033-2034 तक दूध उत्पादन 330 मिलियन टन तक पहुंचने का अनुमान है। सरकारी सहायता। जी हां, पीएम किसान योजना के तहत 50 लाख तक का ऋण आपको मिल सकता है। आइए इस वीडियो को समाप्त करने से पहले कुछ प्रमुख निष्कर्षों के बारे में बात करें। इस वीडियो में दिखाए गए पांच कृषि व्यवसाय भारतीय दर्शकों के लिए विविध आय के स्वर्णिम अवसर प्रदान करते हैं। विभिन्न कृषि और कृषि विषयों पर विस्तृत और नियमित जानकारी के लिए SkillGati ऐप इंस्टॉल करें या फिर जाएं www.skillgati.com पर। Instagram और Facebook पर SkillGati को फॉलो करें और नवीनतम अपडेट के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। जिस व्यवसाय को आप शुरू करना चाहते हैं उसके लिए प्रशिक्षण में नामांकन करें और उद्योग विशेषज्ञों से उस व्यवसाय के बारे में ए टू जेड तक सब सीखें। अपना खुद का व्यवसाय सफलतापूर्वक शुरू करने और बड़ा मुनाफा कमाने के लिए सही मार्गदर्शन और समर्थन प्राप्त करें।